Welcome दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों Exception In Java सीखने की सीरीज में आज हम बात करेंगे Custom Exception के बारे में कि Custom Exception क्या होता है। Then उसके बाद हम उसका प्रोग्राम समझेंगे एंड प्रैक्टिकल भी करके देखेंगे। तो चलिए आज का ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं, custom exception. When we create our own exception that is known as custom exception. That means दोस्तों जब हम अपनी खुद की एक्सेप्शन क्रिएट करते हैं तो उसे ही हम कहते हैं Custom Exception. एंड एक्सेप्शन क्या होता है, लास्ट कुछ वीडियोस में मैंने आपको एक्सेप्शन के बारे में बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पे जाके या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पे जाके वहाँ पे मैंने लिंक दी है, वहाँ से जाके भी आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। एंड एक्सेप्शन क्या होता है, एक्सेप्शन एक अब अब नॉर्मल कंडीशन होती है जो कि प्रोग्राम के नॉर्मल फ्लो को डिस्टर्ब करती है। एंड यहाँ पे हम अपना खुद का कस्टम क्रिएट करेंगे, Custom Exception क्रिएट करेंगे, खुद की एक्सेप्शन क्रिएट करेंगे, then उसको हम हैंडल करेंगे, ठीक है। तो चलिए प्रोग्राम की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमने एक कस्टम क्लास बनाई, ठीक है। जो भी एक्सेप्शन आप क्रिएट करना चाहते हो उस नाम से आप एक कस्टम क्लास बना लीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक Exception क्रिएट करना चाहूँगी, कस्टम एज एक्सेप्शन, तो इसी के नाम से मैंने एक क्लास बनाई। Then मैंने यहाँ पे एक्सटेंड किया एक्सेप्शन, ठीक है, एक्सेप्शन क्लास को एक्सटेंड किया, एक्सेप्शन क्लास को एक्सटेंड किया। उसके बाद मैंने क्लास का ब्रैकेट ओपन किया एंड यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टर क्रिएट किया कस्टम एज एक्सेप्शन, एंड इसके अंदर हमने एक स्ट्रिंग दी एस टी आर, ठीक है। एंड कंस्ट्रक्टर के अंदर हमने सुपर कीवर्ड लिखा और एस टी आर को यहाँ पे कॉल कराया, ठीक है। तो दोस्तों अगर यहाँ पे आप अपना कोई मैसेज प्रिंट कराना चाहते हो तो यहाँ पे वो मैसेज भी लिख सकते हो, और या फिर यूजर आप चाहते हो कि यूजर खुद से जो भी मैसेज प्रिंट कराना चाहता है वो लिखे, तो यहाँ पे कुछ भी आप वेरिएबल दे सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एस टी आर दे दिया है, ठीक है। Then हमने कंस्ट्रक्टर का ब्रैकेट क्लोज किया एंड क्लास का ब्रैकेट क्लोज किया। उसके बाद हमने एक और क्लास बनाई एज वैलिडेट के नाम से, ठीक है। आप चाहे तो क्लास का नेम कुछ भी दे सकते हो, मैंने यहाँ पे एज वैलिडेट दिया है। Then class का ब्रैकेट ओपन किया एंड हमने एक मेथड बनाया वैलिडेट नाम का, ठीक है। मेथड का फर्स्ट लेटर जो है स्मॉल रहता है। वैलिडेट नाम का मैंने एक मेथड बनाया एंड इसके अंदर मैंने एक इंटीजर दिया एज, ठीक है। एज एक वेरिएबल ले लिया एंड ये जो हमने मेथड बनाया ये स्टैटिक बनाया है ताकि जब हम इस मेथड को कॉल करें तो हमें ऑब्जेक्ट क्रिएट करने की ज़रूरत ना पड़े, डायरेक्टली हम इस मेथड को कॉल कर सकते हैं, ठीक है। फिर हमने यहाँ पे एक्सेप्शन डिक्लेयर कर दी थ्रोस की हेल्प से। थ्रोस कीवर्ड क्या करता है, एक्सेप्शन को जो है हम यहाँ पे डिक्लेयर करते हैं। तो हमने यहाँ पे कस्टम एज एक्सेप्शन डिक्लेयर कर दी एंड उसके बाद हमने मेथड के अंदर क्या किया, if condition लगाई एंड if condition में हमने लिखा age is less than eighteen। That means अगर एज की वैल्यू 18 से कम होती है तो ये थ्रो कर देगा new custom age exception not valid. तो जो भी मैसेज आप प्रिंट कराना चाहते हो आप यहाँ पे इस स्ट्रिंग के अंदर आप लिख सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे नॉट वैलिड लिखा है तो एक्सेप्शन के साथ ये मैसेज हमारा प्रिंट हो जाएगा। एंड उसके बाद हमने एल्स कंडीशन में लिखा system dot out dot print L N में welcome for vote. That means दोस्तों अगर एज की वैल्यू 18 से कम होती है तो ये क्या करेगा, एक्सेप्शन थ्रो कर देगा एंड मैसेज प्रिंट करा देगा नॉट वैलिड। एंड अगर एज की वैल्यू 18 से ज़्यादा होती है तो ये एल्स कंडीशन में आके वेलकम फॉर वोट ये जो है स्ट्रिंग प्रिंट हो जाएगी। उसके बाद हमने मेथड का ब्रैकेट क्लोज किया एंड मेन मेथड बनाया public static void main string A R G S, ठीक है। देन मेन मेथड का ब्रैकेट ओपन किया एंड ट्राई ब्लॉक के अंदर हमने जो है वैलिडेट मेथड को कॉल किया एंड उसके अंदर हमने एक वैल्यू दे दी 16, ठीक है। एंड यहाँ पे जो होगा एक्सेप्शन अगर आती है तो यहाँ पे जो है एक्सेप्शन फाइंड कर लेगा try block and catch block को जो है थ्रो कर देगा एंड कैच ब्लॉक के थ्रू एक्सेप्शन हैंडल हो जाएगी, ठीक है। जो भी एक्सेप्शन हम क्रिएट करेंगे वो यहाँ पे कैच ब्लॉक के थ्रू हैंडल हो जाएगी। देन उसके बाद हमने कैच ब्लॉक का ब्रैकेट क्लोज किया and system dot out dot print L N में एक मैसेज प्रिंट कराया आफ्टर कोड। देन उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पे मेन मेथड का ब्रैकेट क्लोज किया एंड उसके बाद जो है क्लास का ब्रैकेट क्लोज किया। तो दोस्तों ये था हमारा प्रोग्राम कस्टम जो एक्सेप्शन का, ठीक है। अब हम इसे एक बार जो है प्रैक्टिकली करके देखते हैं। तो उसके लिए मैंने अपने प्रोग्राम को जो है सेलेक्ट करके कॉपी कर लिया कंट्रोल सी की हेल्प से। देन उसके बाद हम नोटपैड ओपन करेंगे, ठीक है। नोटपैड ओपन हो गया है। नाउ अब मैं यहाँ पे प्रोग्राम को पेस्ट कर देती हूँ, ठीक है। प्रोग्राम यहाँ पे पेस्ट हो गया है। नाउ अब हम इस फाइल को सेव करेंगे। तो फाइल को किस सेव करने के लिए हम जो है जहाँ पे हमारा मेन मेथड है, ठीक है, उसी वही हमारी मेन क्लास होगी। तो इस क्लास के अंदर हमने जो है मेन मेथड बनाया है। ये देखिए इस क्लास के अंदर हमने मेन मेथड बनाया है ये, तो हमारी मेन क्लास यही है। तो इसी के नाम से जो है हम अपनी फाइल को सेव करेंगे, ठीक है। तो फाइल में गए, फाइल में जाके सेव एज पे, देन हमने यहाँ पे क्लास का नेम लिखा एंड डॉट जावा एक्सटेंशन से फाइल को सेव कर लिया, सेव बटन पर क्लिक कर दिया। अब इसे कंपाइल कर लेते हैं। तो सी एम डी ओपन किया, ठीक है। डेस्कटॉप पे हमने अपनी फाइल को सेव किया था, तो C D desktop enter and Java C class का name dot Java Java program को कंपाइल करने के लिए, ठीक है। ये देखिए हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो गया। अब इसे रन करेंगे तो डॉट जावा और सी मैंने यहाँ से हटा दिया। ये देखिए प्रोग्राम जो है रन हो गया। तो यहाँ पे हमारा जो एक्सेप्शन यहाँ पे अकर्स हुई है वो क्या हुई है, कस्टम एज एक्सेप्शन जो हमने खुद से क्रिएट की थी, ठीक है। एंड जो मैसेज प्रिंट कराया था नॉट वैलिड, ये यहाँ पे प्रिंट हो गया और उसके बाद जो हमने कोड लिखा था आफ्टर कोड वो भी यहाँ पे एग्जीक्यूट हो गया। तो दोस्तों यहाँ पे हमने एज की वैल्यू जो है दी थी वो हमने 16 दी थी एंड 16 ये देखिए यहाँ पे एज की वैल्यू 16 दी थी एंड 16 जो है 18 से लेस देन है, इसलिए यहाँ पे इसने क्या किया, इफ़ कंडीशन में आके कस्टम एज एक्सेप्शन थ्रो कर रहा एंड नॉट वैलिड जो है मैसेज प्रिंट करा दिया। तो दोस्तों ये था हमारा प्रोग्राम कस्टम एक्सेप्शन का। अगर आप खुद की एक्सेप्शन क्रिएट करना चाहते हो तो इस तरीके से जो है आप क्रिएट कर सकते हो। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा। साथ ही अगर आपका टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंसर्न, कोई भी क्वेरीज है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं, ठीक है। एंड अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, ताकि जब मैं नेक्स्ट कंटेंट बनाऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। Thank you so much.